पृथ्वी पर अब तक का सबसे बुद्धिमान जीव इंसान है। इंसान के अलावा पूरे ब्रह्मांड में ऐसा कोई जीव हमें अब तक नहीं मिला है जो इंसान की क्षमता का मुकाबला कर सकता हो। आज का इंसान पृथ्वी से चाँद और मंगल पर जाने में भी सक्षम हो गया है, लेकिन टेक्नोलॉजी और तरक्की के साथ साथ इंसान ने प्रकृति से काफ़ी छेड़छाड़ की है। प्रकृति ने सभी जीवों को एक समान बनाया है, लेकिन इंसान ने अपने आप को सबसे बड़ा मान सभी साधन अपने लिए इस्तेमाल करने शुरू कर दिए हैं, जिस वजह से प्राकृतिक संतुलन बिगड़ने लगा है। जंगली जीवों के घरों को नष्ट कर जंगलों को काट लिया गया है, जिस वजह से लाखों जीव विलुप्त हो गए और वायुमंडल में प्रदूषण की मात्रा और CO2 बढ़ने की वजह से ग्लोबल वार्मिंग का खतरा बढ़ गया है। ऐसे में हम सोचते हैं कि अगर पृथ्वी से सभी इंसान ख़त्म हो जाएँ तो पृथ्वी पर क्या होगा? ऐसा होने से क्या प्राकृतिक वातावरण बेहतर हो जाएगा? आज से पहले पृथ्वी पर कई मास एक्सटेंशन हो चुके हैं, जिस वजह से पृथ्वी का लगभग 90 प्रतिशत जीवन समाप्त हो गया। ऐसे मास एक्सटेंशन कुदरत पृथ्वी पर करती रहती है। इसकी वजह होती है कोई बड़ा ज्वालामुखी फटना या किसी उल्का पिंड का पृथ्वी से टकरा जाना या किसी खतरनाक वायरस से। इन सभी में से अगर किसी भी कारण इंसान पृथ्वी पर ना रहें तो पृथ्वी पर कुछ समय के लिए हर चीज़ वहीं की वहीं थम जाएगी। बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों और गाड़ियों से होने वाला वायु प्रदूषण रुक जाएगा और पृथ्वी पर हर तरफ शांति होगी। बिजली उत्पादन बंद हो जाएगा और ऐसे में रात का अंधेरा काफ़ी गहरा होगा, क्योंकि कोई आर्टिफिशियल रोशनी करने वाला इंसान नहीं होगा। रात में आसमान साफ होने की वजह से तारे साफ दिखाई देंगे, जो आज के समय में बहुत कम दिखाई देते हैं। इस समय पृथ्वी पर मौजूद न्यूक्लियर प्लांट्स को कंट्रोल करने वाले इंसान ना होने के कारण न्यूक्लियर धमाके होने लगेंगे। इस तबाही का असर पृथ्वी के दूसरे जीवों पर भी पड़ेगा। एक समय के बाद दोबारा से पृथ्वी पर न्यूक्लियर प्रोसेस से वातावरण साफ होते हुए यहाँ दोबारा जीवन पनपने लगेगा। इंसानों के पृथ्वी से जाने के 10 से 20 सालों में वातावरण से CO2 की मात्रा काफ़ी कम हो जाएगी, क्योंकि अब प्रदूषण पैदा करने वाले इंसान जहाँ नहीं होंगे और साथ ही जीव जंतु और जानवरों की संख्या बढ़ने लगेगी और जंगलों का क्षेत्रफल भी बढ़ने लगेगा। ग्लोबल वार्मिंग जैसी चीज़ें ख़त्म होने लगेंगी और पृथ्वी ठंडी होने लगेगी, समुंदर जमने लगेंगे और लाखों सालों बाद हो सकता है कि पृथ्वी पर दोबारा जीवन की नई शुरुआत हो। ये चक्कर हमारे प्लेनेट पर चलता ही रहता है। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।